टीवे इंडस्ट्री के जानीमानी आक्टरसेस जो हमें सीरियल्स में भावी भवो के किरदार में नजर आती हैं और खूब एंटिटेइन भी करती हैं आये जानते हैं इनकी पर डे अर्निंग कितनी होती होगी लेकिन उससे पहले अगर आप यह हमारी वीडियो फेस्बुक प बात करें तो जैनेफर एक दिन में एक लाक रुपए अर्न कर लेती हैं आपने इन्हें बेहद और बेपना सीरियल में देखा होगा दूसरे नंबर पर आती हैं हिना खान जो अब धीरे-धीरे बॉलिवुड में भी एंट्री मार्थी नजर आ रहे हैं उन्हें आपने हैग स्मार्टफोन, लाइन जैसे मूवीज में देखा होगा और साथ ही स्टार प्लस का पॉपलर शो ये रिष्टा क्या कहलाता का भी हिस्सा रह चुकी हैं और वहीं बिग बॉस लेवन की फर्स्ट रॉनर अब भी रह चुकी हैं इनके पर डे इंकम की बात करें तो हीना खान एक दिन में 2,00,000,000 रुपए अर्न कर लेती हैं तीसरे नमबर पर आती हैं एरिका फन्नाइंडेस जिनको आपने कसोटी जिंदगी की और अभी करेंटली कुछ रंग प्यार के ऐसे भी सीजन 3 में देख रहे होंगे एरिका एक दिन में 1,00,000 रुपए तक अर्न कर लेती है चौते नमबर पर आती हैं जैस्मिन भसीन दबबली आक्ट्रस जैस्मिन भसीन जिनको आपने खत्रों के खिलाडी सीजन 9, बिग बॉस 14 दिल से दिल तक जैसे शोज में देखा होगा इनकी क्यूटनेस के लोग कायल हैं अगर इनके पर दे अर्निंग की बात करें तो जैस् दिन में 50,000 तक अर्न कर लेती हैं पाच्वे नमबर पर आती हैं दिव्यांका त्रिपाटी जिनको आपने स्टार प्लस के पॉपलर शो ये हैं महोबते में खूब पसंद किया था और अभी करंटली इन्हें आप खत्रों के खिलाडी सीजन 11 में देख रहे हैं दिव्यांका एक दिन में 1,000,000 रुपे तक अर्न कर लेती हैं चटवे नमबर पर आती हैं शिवांगी जोशी जिनको आप स्टार प्लस पे आने वाला शो ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं नाईरा के किर्दार में खूब पसंद कर रहे हो शिवांगी एक दिन में 50,000 तक अर्न कर लेती ह और अगर इनके पर डे इंकम की बात करें तो निया 50,000 तक अर्न कर लेती हैं आठवे नमबर पर आती हैं रश्मी देशाई जिनको आपने बिक बॉस 13 दिल से दिल तक नागी उत्रन जैसे शोज में देखा होगा रश्मी पर डे 70,000 तक अर्न कर लेती हैं नौवे नमबर प 60,000 तक अर्न करती हैं दस्वे नमबर पर आती हैं दिपिका ककर आपने जिनको सिमर के किरदार में खूब प्यार दिया दिपिका को आपने सुस्राल सिमर का कहा हम कहां तुम जैसे शोज में देखा होगा इनकी पर डे इंकम है 60,000 रुपीज तो ये थी कुछ टॉप 10 को हमारी ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं धन्यवाद